Hey guys, welcome back to my channel. तो आज आप लोगों के लिए मैं लेके आई हूँ ये प्रिटी सा makeup look for Hariyali Teej, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में एक बहुत छोटा सा एंड क्यूट सा फेस्टिवल आता है जो स्पेशल फॉर गर्ल्स होता है। तो उसके लिए ही मैंने मैंने ये मेकअप लुक क्रिएट किया है for you, special for you girls. तो आर यू एक्साइटेड कि मैंने ये कैसे क्रिएट किया है? तो जल्दी जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो, जल्दी से वीडियो को लाइक भी कर दो, क्योंकि ये तो बिल्कुल मुफ्त मुफ्त होती है ना, तो इसको तो लाइक कर ही देना चाहिए आप लोगों को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि ये मैंने कैसे क्रिएट किया था। बहुत ही सिंपल से स्टेप्स हैं, बहुत प्यारे प्यारे स्टेप्स हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो फर्स्ट स्टेप में मैं लगाने वाली हूँ अपने फेस पे टोनर, जो मैंने यूज़ किया है प्लम का नियासिनामाइड टोनर, जो स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिशियल होता है। अगर आपके पास कोई टोनर नहीं है तो आप नॉर्मली रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। और इसको टैप टैप करके मैंने इसको ड्राई कर लिया है। एंड तब तक ये अच्छे से ड्राई होता है तब तक मैं कर लेती हूँ अपनी आईब्रोज़ को फिल। तो जो ब्रश इस पेंसिल के साथ था मैंने उसी के साथ आईब्रोज़ को कॉम कर लिया। एंड मैंने मिडल से स्टार्ट किया था आईब्रोज़ को फिल करना, और मैंने दोनों आईब्रोज़ को अच्छे से जो गैप था उसको फिल करके उसके बाद मैंने फिर से इस पोली से इसको सेट कर लिया, जिससे कि जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट हो वो निकल जाता है। एंड फिर आते हैं मॉइस्चराइजिंग पे। तो मैंने लिया था पॉन्ड्स का सुपर लाइट जेल, जो मैं हमेशा यूज़ करती हूँ अपने वीडियोस में भी और वैसे भी मैं स्किन केयर में भी यही यूज़ करती हूँ। और इसको अच्छे से पूरे फेस पे स्प्रेड कर लिया है मैंने, बहुत अच्छे से मसाज कर लेंगे और इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। एंड उसके बाद हम लौट के आ चुके हैं। अब हम लगाएंगे सनस्क्रीन टू फिंगर एप्लीकेशन के हिसाब से। तो मैंने अच्छे से सनस्क्रीन अपने फेस पे लगा ली है एंड इसको भी छोड़ देंगे थोड़ी देर के लिए और फिर से वापस आ चुके हैं। तो अब मैं लगाऊंगी ब्लू हेवन का प्राइमर, जो जहाँ जहाँ भी इफ़ेक्टिव एरियाज़ है, ओपन पोर्सेस वगैरह हैं मेरी स्किन में, मैंने वहाँ वहाँ प्राइमर को लगा लिया है। ये जेल बेस्ड प्राइमर था, बहुत अच्छा वर्क करता है ये आपकी स्किन पे। अच्छे से स्प्रेड करने के बाद एंड अब मैं लगाने वाली हूँ स्ट्रोब क्रीम, जो ली थी मैंने एन वाई बे की, जो मुझे गिफ्ट में रिसीव हुई थी प्रोडक्ट्स के साथ। अच्छे से पूरी स्किन पे मैंने स्ट्रोब क्रीम को रब कर लिया है, अच्छे से मसाज कर लेंगे और ये इंस्टेंट ग्लो प्रोवाइड कर देती है आपकी स्किन में। आप देख सकते हैं कितना अच्छा ग्लो दिया है इसने। अच्छे से मसाज करने के बाद अब मैं करूँगी कंसीलिंग, आईब्रोज़ को सेपरेट दिखाने के लिए अच्छे से ये आपको दिखें और आईलिड्स पे भी मैं कंसीलर अप्लाई करूँगी, जिससे मैं जो भी आई मेकअप करूँ वो अच्छे से प्रॉपर दिखाई दे। तो इसको फिर मैं छोटे ब्यूटी ब्लेंडर के साथ अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी, बहुत अच्छे से। और अब अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब मैं अप्लाई करूँगी फाउंडेशन। मैंने एन वाई बे की फाउंडेशन स्टिक ली थी। मैं फ़र्स्ट टाइम कोई स्टिक यूज़ करने वाली हूँ और यहाँ मुझे त्रिस्का के पूछ रही थी कि मैं ये ले लूँ क्या, तो मैं <laughs> वो मुझे देख के बार बार बोल रही थी, हो मामी आप तो भूत लग रहे हो। मैंने फाउंडेशन स्टिक अप्लाई करने के बाद मैंने अपने ब्यूटी ब्लेंडर को पानी में डिप करके अच्छे से स्क्वीज़ कर लिया था। बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए ब्यूटी ब्लेंडर में। और उसको मैंने बहुत अच्छे से निचोड़ के पूरे फेस पे मैंने इसको ब्लेंड कर लिया। बहुत अच्छे से ब्लेंड करना है, ब्लेंड को थोड़ा सा टाइम देना होता है जिससे कि हमारा बेस अच्छा हो। एंड इसके बाद अब मैं कॉम्पैक्ट पाउडर ले रही हूँ स्टे क्वर्की का। काफ़ी अच्छा एंड अफोर्डेबल प्राइस में आपको ये मिल जाएगा। तो मैंने इसे ब्लेंडर की ही हेल्प से पूरे स्किन पे यूज़ किया है। एंड अब मैं अप्लाई करने वाली हूँ ब्लश। मेरे पास ये तीन ब्लश थे, दो थे लिप एंड चीक टिंट, एक था मैट स्टे क्वर्की का। तो मैंने ये पीच शेड वाला जो ब्लशर है वो मैंने यूज़ किया है। इसका शेड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसलिए मैं ज़्यादातर अपनी वीडियोस में यही यूज़ करती हूँ। और देखो कितना सुंदर कलर है इसका। एंड अगेन एन वाई बे का हाइलाइटर जो एकदम न्यू था, इसकी पैकेजिंग भी मैंने अभी ओपन की है। अब मैं इसकी पिगमेंटेशन आप लोगों के सामने ही इसकी देखने वाली हूँ। पिगमेंटेशन इसकी अच्छी थी, काफ़ी अच्छा ग्लो प्रोवाइड कर दिया था इसने। हमारे फेस के जो भी हाईलाइटिंग पॉइंट्स हैं उनके ऊपर मैं हाइलाइटर अप्लाई कर लूँगी। मैंने साइड्स के फोरहेड पे इसलिए अप्लाई किया था हाइलाइटर क्योंकि मेरा फोरहेड थोड़ा सा बड़ा है, उसे छोटा दिखाने के लिए। तो अब मैं यूज़ करने वाली हूँ मार्स की आई शेडो पैलेट जो मैंने अभी न्यू परचेज़ की है। इसमें कोई बेस कलर नहीं था तो मैंने ये स्विस ब्यूटी की अल्टीमेट पैलेट ली थी जिससे मैंने बेस कलर को अपनी आईज़ पे अप्लाई किया है। इसी तरीके से मैं दूसरी आईज़ पे भी अच्छे से ब्लेंडिंग सर्कुलर मोशन में अच्छे से ब्लेंडिंग करने के बाद अब मैं सेकंड आई पे आ चुकी हूँ और फिर मैं थोड़ा सा शिमर शेड लगाऊंगी। मेरी जो मैंने आउटफिट वेयर किया हुआ था उससे रिलेटेड जो भी कलर है वही कलर मैंने शिमर शेड में लिया है जो बहुत ही अच्छी पिगमेंटेशन के साथ था। एंड अगेन मैं एन वाई बे का आईलाइनर यूज़ कर रही हूँ अपनी आईज़ पे। बहुत बड़ा विंग नहीं बनाऊंगी, नॉर्मल छोटा सा विंग बनाएंगे और बहुत अच्छे से आईलाइनर अप्लाई कर लेंगे। ये फुल्ली वाटरप्रूफ आईलाइनर है, लॉन्ग स्टे करता है, ये बिल्कुल भी नहीं हटता है आपकी आईज़ से। अगर आपको सस्ता कोई आईलाइनर अगर आप ढूंढ रहे हो सस्ता और अच्छा, तो आप ये एन वाई बे का लाइनर जो काफ़ी अच्छा है। एंड अगेन एन वाई बे का काजल जो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, मैं काफ़ी टाइम से ये काजल यूज़ कर रही हूँ। ये भी बहुत अच्छा है, बहुत अच्छी पिगमेंटेशन है इसकी और लॉन्ग स्टे करता है ये, आपके आई से बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। और मैं इसको थोड़ी सी स्मज कर दूँगी जिससे हल्का सा स्मोकी लुक आए, साफ नहीं दिखे। तो जो मैंने आ, कलर अपने आईज़ पे लगाया था वही कलर मैं लोअर लेसेस पे लगाऊँगी, जिससे कि मेरा आई मेकअप कंप्लीट दिखे। तो अच्छे से स्मज कर लिया है मैंने काजल के साथ। एंड अब मैं अपनी आई लेसेस को करने वाली हूँ कर्ल, क्योंकि मैं फेक लेसेस वेयर नहीं करूँगी, उससे थोड़ा हैवी लुक क्रिएट हो जाता है। तो मैंने कर्ल कर लिया है एंड ब्लू हेवन का लिया है मैंने मस्कारा। ये मेरा रीसेंट परचेज है और ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं लगा। मेरा फेवरेट मस्कारा मार्स का मस्कारा है, वो काफ़ी अच्छा है, वाटरप्रूफ है, लेकिन ये मुझे वाटरप्रूफ नहीं लगा। और ये दावा करता है कि ये क्विक ड्राई होता है, लेकिन ये क्विक ड्राई नहीं होता। एंड मैंने अपने लाइनर और अपने आई मेकअप को शार्प दिखाने के लिए मैंने कंसीलर से एक लाइन ड्रॉ की है, जिससे कि एकदम अच्छा दिखे। और मैंने छोटे ब्यूटी ब्लेंडर एकदम अच्छे से ध्यान से मैंने इसको ब्लेंड कर लिया है, तो जिससे मेरा आई मेकअप एंड लाइनर एकदम अच्छा दिखे। एंड अब मैं वेयर करने वाली हूँ लिपस्टिक, जो मैंने मार्स का अनलिमिटेड लिपस्टिक पैलेट आता है उससे मैंने डार्क रेड कलर पिक किया था, क्योंकि मुझे डार्क कलर वेयर करना था इसके साथ, इस लुक के साथ बहुत अच्छे से जा रहा था। तो मैंने बहुत अच्छे से लिपस्टिक वेयर कर ली है। काफ़ी अच्छी लिपस्टिक के शेड्स हैं इसमें और आप अनलिमिटेड लिपस्टिक क्रिएट कर सकते हो। तो देखो बेस मेरा कितना ग्लो कर रहा है। और फिर मैंने यहाँ पे लगाई अपनी आउटफिट से मैचिंग की बिंदी। एंड अब मैंने अपने जो मेरी आईब्रोज़ हैं, आईब्रोज़ की जो बोन होती है वहाँ पे मैंने हाइलाइटर अप्लाई किया है, जिससे कि वो अच्छी दिखें। एंड इनर कॉर्नर पे भी मैंने हाइलाइटर अप्लाई किया है, जिससे कि वो बहुत सुंदर एंड अच्छी दिखें। तो दोनों आइज़ में मैंने अच्छे से हाइलाइटर अप्लाई कर लिया है। और मैं आपको बता दूं कि अगर आपने मेरी वीडियो को यहाँ तक देखा है उसके लिए thank you so much. And अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe my channel. अगर आपको मेरा वीडियो थोड़ा भी अच्छा लगा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो मैंने ज्वेलरी वेयर कर ली थी, मैंने सोचा कि मैं मांग टीका भी पहनूं, लेकिन ये थोड़ी सी शादी वाली वाइब दे रहा था तो मैंने इसको हटा दिया। एंड अब मैं यहाँ लगा रही हूँ सिंदूर। अपने लुक को कंप्लीट करने के लिए मैंने सिंदूर वेयर कर लिया है। एंड अब मैं सेटिंग स्प्रे अप्लाई करूँगी ब्यूटी ब्लेंडर के ऊपर स्प्रे करने के बाद। अगर मैं डायरेक्टली अप्लाई करूँगी तो कहीं कहीं से मेकअप हट जाता है, तो इसलिए मैं ब्यूटी ब्लेंडर के साथ ही मैंने अप्लाई की है। तो ये था मेरा फाइनल लुक। तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना कि आपको मेरा ये लुक कैसा लगा। छोटी सी कोशिश की है मैंने आप लोगों के लिए, बहुत सिंपल से स्टेप्स में मैंने मेकअप लुक क्रिएट किया है। And thank you so much for watching guys. तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना नहीं जाना।